इस समय हम लोग बिहार के Baxur ज़िले में हैं और आप देख पा रहे होंगे फ्रेम में एक कलाकार हैं, गायक हैं जो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। आपको बता दें कि Biraha कलाकार के साथ साथ लोकगीत और लोकगीत के साथ साथ इसमें इनके बॉलीवुड में भी गाने बड़ा तेज़ी के साथ वायरल हुए हैं। और अभी हाल ही में एक भीड़ फिल्म आई थी, उसमें भी इनके जो गीत है बड़ा लोगों ने उस पर रील बनाया था और बहुत ही ट्रेंडिंग के साथ वो भी गीत वायरल हुआ था। और हमारे साथ देखिए जुड़े हुए हैं omprakash yadav जी। और साथ ही साथ आपको बता दें कि अभी हमारी इनकी चर्चा लंबी चलने वाली है और इनके पूरे जीवन से लेकर के और अभी आज तक की कहानी हम लोग जानेंगे कि पहले अभी आज तो इनके पास ऐसा स्थिति है कि किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। क्या इनके जीवन में ऐसा भी कोई समय आया होगा जब किसी न किसी ऐसी परिस्थिति में कि इनको कोई अकेला, मतलब अपने आप को ये मके- अकेला फील कर रहे हों, उन उस घटना को भी हम लोग इनसे जानने वाले हैं। और फिलहाल सर आपका स्वागत है बहुत बहुत चैनल पर।
बहुत बहुत सब भाई को, जितने भी Bhojpuri समाज है, भोजपुरिया भाई को हम प्रणाम करते हैं और आपके चैनल को हम बधाई देते हैं कि आप लोगों ने हम छोटे कलाकार को, हमारे जैसे छोटे कलाकार को आप लोगों ने टाइम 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 दिया है।
जी। अरे सर यह तो आपका तो बड़प्पन है जो। जी। अ, जैसा कि सर आपकी जर्नी, अभी आपके पास तो सब कुछ है, इसमें आप काफ़ी फेमस भी हैं, इसमें आपको कोई ऐसा नहीं है जो ना जानता हो। अ, लेकिन सर अ, हम आपसे जर्नी जानना चाहेंगे, जो दर्शक है वो जानना चाहते हैं कि आपका जर्नी कैसे स्टार्ट हुआ था ये Biraha का।
देखिए, मैं आपसे बताना चाहता हूँ, ये आपके चैनल के माध्यम से, या मैं तो मंच पर भी कहता हूँ इस बात को, हमारा परिवार जो है बहुत गरीब परिवार था।
जी।
पिताजी पढ़ने में बहुत अच्छे थे, तेज तरार थे, लेकिन गरीबी के चलते वो पढ़ नहीं पाए। पिताजी कहते थे हमसे कि बेटा, हमने डेढ़ रुपया रोज़ पर मजदूरी करना शुरू किया। बिजली विभाग में गड्ढा काटने का काम करते थे वो, और उसी में मालिक की मर्जी, स्वामी जी की महिमा, वो नौकरी लग गई, सर्विस हो गई। और गाने का शौक़ मेरे पिताजी का भी था, पिताजी के भी पिताजी का था, मतलब मेरे दादा भी गाते थे।
मतलब पुश्तैनी से ही चला आ रहा है।
हाँ, पिताजी गाते थे, लेकिन उन लोगों ने गांव घर में ही रह करके गायक के रूप में अपना क्षेत्रीय कलाकार बनकर गांव घर में ही रह गए। हमको पिताजी ही ट्रेनिंग दिए और सबसे पहले गाना, सबसे पहला गाना हमको स्कूल में गाने के लिए वो लिखे थे कि ओम प्रकाश तुम यही अपने स्कूल में गाना। और हम एक से ले करके और मैट्रिक तक अपने क्लास में संगीत कला में हम फर्स्ट क्लास फर्स्ट क्लास आते रहे और उन्हीं का गाना गाते रहे।
तो वो जो गाना लिख करके आपके पिताजी ने दिया था, क्या वो अभी भी आपको याद है?
एकदम याद है,
तो दो लाइन हो जाए उसका भी।
मेरे पिताजी लिखे थे वो गाना और मैं स्कूल में गाता था।
कि जाओ जाओ रे सजनवा सोने के हरिन लाओ मार के, जाओ जाओ रे सजनवा सोने के हरिन लाओ मार के, कहत सिया रघुबर से तुम हरिन मार कर लाना, पत्नी के वो हुक्म पाई के रघुबर हुए रवाना, चल ले मिर्गा मरानावा जानकी हुकुमवा के पाई के, चल ले मिर्गा मरानावा जानकी हुकुमवा के पाई के। ये मेरे पिताजी सबसे पहले शुरू में स्कूल में ये गीत लिखे थे कि ओम प्रकाश तुम इस गीत को गाना, और एक से लेकर के मैं मैट्रिक क्लास तक ये गीत गाता रहा और संगीत कला में मुझे first class first class number मिलता रहा।
अ, वैसे सर शिक्षा आपकी कहाँ तक हुई है?
देखिए, माता पिता, मैंने पहले ही बताया कि मेरा परिवार बहुत पिछड़ा था, बैकवर्ड था। माता पिता के पैसे से हमने मैट्रिक किया। इसके बाद हम गाना तो शुरू से ही हम गाते रहे, लाइट में आ गए, रेडियो में हो गए, रेडियो बिहाई में हो गए, दूरदर्शन में हो गए। अब हमको पैसा मिलने लगा और पब्लिक का प्यार मिलने लगा, पब्लिक भी पैसा देने लगी, प्रोग्राम होने लगा। तो हमने पब्लिक के पैसा से, अब मैंने घर से खर्चा नहीं लेता था, और इंटर किया, बीए किया, एलएलबी किया।
अभी अभी फ़िलहाल आपकी क्या उम्र होगी?
हमारी उम्र करीब करीब चौवन पचपन के करीब जा रहा है। और मतलब संगीत ही मेरी दुनिया है, संगीत ही मेरी ज़िंदगी है, संगीत ही मेरा ओढ़ना है, बिछौना है, खाना है, पीना है, सब कुछ जो कुछ आज देख रहे हैं ये पब्लिक के दिया हुआ चीज़ है, लोगों का प्यार है। उन लोगों ने मुझे आज इस जगह पर पहुंचाया है कि हम एक गांव गंवई के रहने वाले और गा करके पढ़ लिख करके, और मैंने आज तक काला कोट नहीं पहना, काला कोट नहीं पहना, न कचहरी में बैठा, कभी मौका ही नहीं मिला। और मेरी अंतिम ख्वाहिश, बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि मैं एम ए करूं, मास्टर ऑफ आर्ट की डिग्री ले लूं, लेकिन शायद भगवान को, मालिक को मंजूर नहीं था। हम इतना आगे बढ़ चुके कि हमको टाइम ही नहीं मिलता था पब्लिक से बाहर निकलने का।
जी, आपकी उम्र भी लगभग चौवन पचपन आप बता रहे हैं और आपने कहा कि मतलब स्टार्टिंग से ही हमारा संगीत रहा, फिलहाल जो ज़िंदगी है, ज़िंदगी जो संगीत को ही समर्पित है।
जी जी। हाँ।
तो आपने सबसे पहला जो Biraha है, जिसे कि Biraha से आपका नाम हुआ है, वो पहला Biraha कौन सा था जो जो
अपने उस्ताद के पास हम गए, चूँकि घर का दबाव पड़ने लगा। मेरे पिताजी का बहुत बड़ा ख्वाहिश था कि ये गाएगा बजाएगा तो ठीक नहीं है, अब गरीबी से हम नहीं पढ़ पाए और अब हम नौकरी करने लगे तो मेरा बेटा डॉक्टर इंजीनियर हो जाए। उन लोगों की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश मेरे पिताजी की थी, तो दबाव देने लगे कि गाना नहीं है, बंद कर दिए। लेकिन हम चुपे चुपे चोरी से अपने उस्ताद हमारे स्वर्गीय परशुराम जी थे और उनके घर गए और वहाँ गए तो सबसे पहला गाना मुझे उनके भाई साहब ने दिया था, मास्टर साहब हैं वही थे, उस्ताद तो नहीं मिल पाए लेकिन मास्टर साहब थे शिव बच्चन जी। उन्होंने दिया कि अकेले कैसे खाई रोटियाँ, राणा प्रताप का गाना था, वही Biraha दिए। और उसी का टेरी था कि अकेले कैसे खाई रोटियाँ, बिना कुछ खैले पियले सो गए बाबू माई, अकेले कैसे खाई रोटियाँ। वही Biraha का मेन निचोड़ था।
जी, थोड़ा सा उसको गीतबद्ध कर दीजिए।
वही टेरी है कि अरे अकेले कैसे खाई रोटियाँ, बिना कुछ खैले पियले सो गए बाबू माई, अकेले कैसे खाई रोटियाँ। वो लड़के थे, राणा प्रताप घास की रोटी खा करके लड़ाई लड़े थे और उनके साथ उन लड़कों का पिताजी रहते थे। तो वही कह रहे हैं कि कुछ खाने को नहीं था कि अकेले मैं रोटी कैसे खा सकता हूँ। मतलब Biraha में तो ये है कि Biraha का देखिए मेन सारांश Biraha का क्या है, Biraha का मेन चीज़ कहानी है। कहानी अगर सुनवैया को दिमाग से हट गया तो omprakash yadav का Biraha सुनना व्यर्थ है। Biraha का मेन चीज़ कहानी है और प्रसंग उस कहानी को पब्लिक के सामने प्रस्तुत करना है कि कैसे हम प्रस्तुत करें, किस भाव में करें कि पब्लिक पूरी तरह मेरे तरफ आकर्षित हो। यही Biraha का निचोड़ है। वैसे Biraha विरह से शुरू होता है और Biraha मर्द था, वो बनारस का रहने वाला था और कजरी उसकी वाइफ थी, औरत थी, वो मिर्जापुर की रहने वाली थी। पति और पत्नी में दुराव हो गया। पुनः बनारस से आकर के कजली चली गई मिर्जापुर। लेकिन जब पति को याद आता था तो विरह में होती थी, तो वहाँ से वो कजली गुनगुनाती थी, तो बनारस में आकर सुनाता था। और Biraha अपने पत्नी के वियोग में होता था, विरह में होता था, तो वो जब शुरू करता था, गुनगुनाता था, तो मिर्जापुर तक जाता था उसकी आवाज़ और कजली सुनती थी। Biraha का यही सारांश है।
जैसा कि आपने बताया कि अभी Biraha के साथ साथ आप लोकगीत भी गा रहे हैं और साथ ही साथ अभी तो फिल्म की भी आपकी एक गाने जो है बड़ा तेज़ी के साथ वायरल हो रहे हैं, तो ये लोकगीत का कैसे क्रम स्टार्ट हो गया Biraha से?
देखिए, लोकगीत मैंने हमेशा दो ट्रैक पर चला है। पहला पढ़ाई ट्रैक था, उसके साथ साथ गाना, दो ट्रैक हुआ। और जब पढ़ाई छूटा तो Biraha के साथ साथ शुरू से ही हमने लोकगीत गाना शुरू किया और सीखना शुरू किया। तो जब मैं टी सीरीज में पहुंचा, गुलशन जी उस समय थे, तो मेरा एक बहुत बड़ा लोकगीत सुपर डुपर हुआ। जहाँ तक Bhojpuri जानकार लोग हैं, हिंदुस्तान की नहीं मैं बात कर रहा हूँ, विदेश की भी बात कर रहा हूँ। अभी मैंने चार देश घूम करके आया है और वहाँ भी लोग यही सुनते थे, सुनते हैं, आज भी सुनते हैं। कैसेट का ज़माना था। झरेलिया के गांव में वो हिट किया, बड़ा निक लागेला झरेलिया के गांव में। तो जब वो हिट किया लोकगीत, तो गुलशन जी के दिमाग में आया कि अरे यार, ये तो लोकगीत सुपर डुपर और बहुत हम हमारी पहचान Biraha से लोकगीत में हुआ झरेलिया के गांव से, वहीं से लोकगीत में पहचान हुआ।
जी। थोड़ा चाहेंगे सर उसको भी गीतबद्ध एक बार कर लीजिए।
उसके राइटर थे, राइटर हैं गंगा सागर जी, उन्होंने लिखा था इस गीत को कि बड़ा नीक लागेला झरेलिया के गांव में, बड़ा नीक लागेला झरेलिया के गांव में, हारेला मनवा हाँ, हरे लमनवा देख देहाती हाव भाव में बड़ा नीक लागेला झरेलिया के गाँव में, बड़ा नीक लागेला झरेलिया के गाँव में। मतलब आजकल की जो गीतें निकल रही हैं, मैं किसी की शिकवा शिकायत करना नहीं चाहता हूँ। आपके चैनल के माध्यम से ये चीज़ ज़रूर लोगों को संदेश देना चाहता हूँ कि पहले ये सब गीत थी कि हम लोग दिल्ली कैसेट करते थे, लोग देहात में जब गांव बाजार में आता था तो लोग खरीदते थे पैसे से, दिन भर काम धंधा करके हाथ गोड़ धो करके, और जिसके दर घर में टेप होता था वो दरवाजे पर द्वार पर टेप लगा देता था, और अगल बगल के आस पड़ोस के लोग माई बहन बेटी बाप भाई बैठकर इत्मीनान से सुनते थे और थकैनी दूर करते थे। पहले की गीत थी कि माई बाबू भाई बहन बाप भाई सब एक जगह बैठकर सुनते। लेकिन आज आज का माहौल क्या है, अगर कोई भाई अगर कैसेट बजा रहा है, कोई गीत बजा रहा है अपने घर में, अब वहाँ जवान बहन जवान बहन चाहे जवान बेटी बैठी है तो मारे शर्म के मारे मुंह तोप कर उठ कर चल देगी। कितना बदलाव हो गया। खैर अपनी अपनी सोच है, अपनी अपनी मतलब गाने का बजाने का तौर तरीका है। अब कोई कह रहा है कि हमको इसी से पैसा मिलता है तो हम क्यों नहीं गाएंगे। अरे भाई, हम कहते हैं कि पैसा ही सब कुछ नहीं है।
जी।
गीत संगीत वैसा होना चाहिए जो कि समाज को अपने संगीत के माध्यम से गायक समाज को एक संदेश दे, समाज को एक कुछ संदेश मिले, उस गीत को हम ज़्यादा पसंद करते हैं जी।
जी। समाज को एक आईना दिखाने का काम हो।
और आज भी मैं कहता हूँ, आज भी कहता हूँ कि अगर राइटर अच्छा गीत लिखे और Singer एज ए the गायक उसको बाखूबी से गावे तो कोई ज़रूरी नहीं है कि अश्लील गीत ही हिट करेगा। ढूंढिया जो बनवा चोलिया ये सब नहीं हिट करेगा। जैसे आप देख रहे हैं आज फिलहाल वर्तमान में जो हिट किया है जी, जिसको लोगों ने रील बनाया और एक मामूली गांव गंवई का हम छोटा मोटा कलाकार हो करके और बॉलीवुड तक की रास्ता तय किए।
जी जी।
बॉलीवुड में जाने के लिए हमको चालीस बरस लग गया। फिल्म में तो मैंने बहुत गाना गाया, Bhojpuri फिल्म में या बहुत Bhojpuri फिल्म में Singer है ज़्यादा एक्टर, जैसे एस पी शिवा है, भूटन है मेरी फिल्म, तो ये सब मैंने अपना गाना गाया। लेकिन बॉलीवुड का एक दूसरा ही मज़ा है।
कि और Bhojpuri सिद्ध कर दिया ये कि नहीं, हिंदी फिल्म में भी Bhojpuri चलेगा और लोग सुनेंगे। जब मैंने Bhojpuri फिल्म में, में Bhojpuri से हट करके बॉलीवुड में गया तो बहुत बड़ा पर्दा पर गया और मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा था। मैंने ऑडिशन दिया और ऑडिशन में जब मेरा कॉल आया कि नहीं आपको अनुभव जी बुला रहे हैं, उस जो फिल्म आज चल रहा है भीड़, लॉकडाउन पर बना है, भीड़ फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर बॉलीवुड के रहने वाले अनुभव सिन्हा और इसके म्यूजिक डायरेक्टर अनुराग साकिया बॉलीवुड का रहने वाला, बॉलीवुड में रहने वाला अनुराग साकिया म्यूजिक डायरेक्टर, बहुत बड़ा डायरेक्टर। और आज दो बॉलीवुड में तहलका मचाया है लड़का, बहुत कम उम्र का है, आप लोगों का उम्र का है वो लड़का, लेकिन बहुत स्ट्रगल बॉम्बे में जाकर किया।
जी जी। राजकुमार।
जेएनयू का छात्र है, जेएनयू से पीएचडी किया है डॉक्टर सागर जी।
जी।
डॉक्टर सागर आज जिसका बॉलीवुड में मतलब तहलका है, और उसी की ये गीत लिखी हुई थी जो मैंने जाकर गाया। गाए हैं कि खुनवा पसीना सहरिया में भैया, खुनवा पसीना सहरिया में भैया, कौड़ी के भाव में बिकाइल बा, चल उड़ चल सुगना गौआ के ओर, जहाँ माटी में सोना हेराइल बा। उड़ चल सुगना गौआ के ओर, जहाँ माटी में सोना हेराइल बा। घर अगनैया के सपना सजा के, मशीनियों से ज्यादा दहिया खटवनी, हाय रे करम यही पेटवा के कारण, कबो वाचमैनी के ड्यूटी निभवली, भीड़ में वैसे भुला गईल जैसे, भीड़ में वैसे भुला गईले जैसे, बोरा से सरसों छिटाइल बा। चल उड़ चल सुगना गौआ के ओर, जहाँ माटी में सोना हेराइल बा। उड़ चल सुगना गौआ के ओर, जहाँ माटी में सोना हेराइल बा।
जी, क्या बात है। ये बॉलीवुड में आपका फ़िल्म जो है भीड़ आई, उसी में ये गाना बहुत तेज़ी के साथ लोगों ने।
हाँ, बॉली वैसे बॉलीवुड में सबसे पहले हमको ब्रेक देने वाले सुभाष कपूर जी मिले, जो महारानी सीरीज चल रहा है, आप लोग देखते होंगे, बहुत सुपर डुपर इस समय है। तो महारानी वेब सीरीज का भाग टू में उन्होंने ब्रेक दिया और भाग थ्री में भी ब्रेक मिला है, वो भी गाना गाए हैं। अब भा, भाग थ्री आने वाला है। तो उन्होंने ब्रेक दिया और वही आवाज़ सुन करके अनुभव सिन्हा, सुभाष कपूर मेरा फैन हो गए। तो अनुभव सिन्हा से बोले कि एक लड़का है, बुलाना पड़ेगा, यहाँ नहीं, बम्बे में नहीं रहता है वो, वो बनारस में रहता है, वो बनारस में रहता है, उसको बुलाओ तो वो गा सकता है ये गीत। तो अनुभव सिन्हा जी ने डॉक्टर सागर से कहा और डॉक्टर सागर की भी ख्वाहिश थी कि हमारी गीत ओम प्रकाश के आवाज़ में होए। तो उन्होंने फ़ोन किया अनुभव जी डॉक्टर सागर से बोले, डॉक्टर सागर बोले कि भैया टाइम है आपके पास तो आ जाइए बॉम्बे, अनुभव जी आपको याद कर रहे हैं। हमने ठीक है भैया आ जाएंगे। तो चले गए बॉम्बे। और बॉम्बे में चले गए तो उस समय महारानी का चल रहा था, उसी समय भीड़ का काम चल रहा था, महारानी का भी इधर काम चल रहा था भाग टू का, उधर भीड़ का भी अपना चर्चा में था भीड़। तो बोले कि ऑडिशन के लिए हमको बुलाए लोग, तो हम ऑडिशन में गए, अपना आवाज़ ऑडिशन के लिए दिए। और हमको नहीं लग रहा था कि बॉलीवुड में हम जैसे मतलब इतना बड़ा पर्दा पर हमको लोग याद करेंगे, बुलाएंगे या हमारी आवाज़ पसंद की जाएगी। लेकिन स्वामी जी की महिमा, सरकार की महिमा ऐसी, स्वामी जी मेरे भगवान हैं, वो उनकी महिमा हुई कि सुबह सुबह ही उनके ऑफिस से कॉल आया प्राइवेट सेक्रेटरी का, अनुभव जी का, कि आपको आपकी आवाज़ अनुभव जी को बहुत ही पसंद आई है और कृपा करके आप फलाने तारीख को आ जाइए स्टूडियो। सात घंटा रिकॉर्डिंग में लगा था, सात घंटा एक गीत, और यही केवल एक गाना, और एक ही गाने पर ये पूरा फिल्म है।
केवल एक गाने जी।
ढाई घंटे की, मतलब सवा दो घंटे की पूरा फिल्म एक ही गाने पर है।
बीच बीच में बजता रहता है।
हाँ,
जी। अ, जैसे बा- आपने Bhojpuri में भी गाना गाया है, अभी बॉलीवुड में भी आ गए हैं, दोनों में कितना अंतर समझ में आता है दोनों जगह?
बहुत अंतर है, बहुत अंतर है।
अच्छे से।
Bhojpuri तो खैर हम लोगों की मातृभाषा है, Bhojpuri को तो मतलब इग्नोर नहीं किया जा सकता है।
जी जी। जी।
और जो भी कुछ मिला है हमको Bhojpuri से ही मिला है, Bhojpuri से ही हमने बॉलीवुड तक का रास्ता तय किया है।
जी जी। बेस तो यहीं से बना।
हाँ, बेस तो यहीं से है, बेस तो मेरा खड़ा हुआ Bhojpuri से।
लेकिन अंतर है, थोड़ा हाई फाई देखिए वहाँ का, बॉलीवुड का, और ख़ास तौर से भाई अब हम लोगों का तो हमारा तो धंधा यही नौकरी समझ लीजिए या बिजनेस समझ लीजिए या खेती गृहस्थी समझ लीजिए, यही है। तो पैसे में भी बहुत ज़्यादा अंतर है बॉलीवुड के पैसा में और Bhojpuri के पैसा में।
और शूटिंग वगैरह का क्या सीन है? यहाँ जल्दी शूट हो जाता है, वहाँ ज़्यादा समय लगता है, कुछ ऐसी बातें हैं क्या?
हाँ है, इसलिए कि अब बॉलीवुड का वहाँ का सिस्टम कुछ और है और Bhojpuri का सिस्टम, Bhojpuri का बजट कम रहता है।
जी
Bhojpuri फिल्म का ही ले लीजिए तो Bhojpuri फिल्म का बजट बहुत कम है।
जी, एक क्षेत्रीय में है तो क्षेत्रीय भाषा है तो जी
आ, हाँ, क्षेत्रीय भाषा है और ख़ास तौर से खूब ज़्यादा से ज़्यादा आज के मतलब जो हीरो हैं, जैसे <clears throat> हमारे बड़े प्रिय हैं खेसारी भाई, खेसारी बहुत इज्जत करते हैं और मैं भी इज्जत करता हूँ खेसारी का, दिनेश जी, पवन जी, इन लोगों ने, ये लोग बहुत इज्जत करते हैं हमारी।
जी
तो इन लोगों को रेट ले करके अगर देखा जाए Bhojpuri का तो बजट खूब जाएगा तो सत्तर लाख अस्सी लाख,
जी,
सत्तर अस्सी तक जा रहा है।
इतने पूरी मूवी बन जाएगी Bhojpuri.
मान लीजिए लमसम एक रखिए, एक करोड़ रखिए, एक करोड़ में मूवी तैयार हो गई।
एक जी जी
लेकिन बॉलीवुड का तो ये नहीं है।
जी
अब कम से कम छोटा भी आप खूब कम बजट लेकर चलेंगे तब वो कम से कम पचास करोड़ जाएगा।
जी
तो बजट का अंतर है, तो बजट के अंतर के अनुसार, बजट के अनुसार खर्चा भी होता है वहाँ। अब यहाँ है Bhojpuri में कि हम लोग कर लेते हैं अपना रिकॉर्ड, शूटिंग कर लिए वीडियो से, अच्छा कैमरा लगाकर, रेड कैमरा लगाकर, चाहे उससे भी अच्छा जो कैमरा निकलता है, निकला है। अब तो रोज़ नया नया टेक्नोलॉजी आ रहा है, बदल रहा है।
जी जी जी
लेकिन वहाँ तीन तीन चीज़ होता है बॉलीवुड में। एक स्पूल चलता है, तो स्पूल पर एक अलग आपका डायलॉग, आपका रिकॉर्ड होगा, गाना रिकॉर्ड होगा, फिर कैमरा में अलग रिकॉर्ड होगा, फिर स्टूडियो में अलग रिकॉर्ड होगा, तीन जगह। अब तीनों की क्वालिटी देखी जाएगी। तो जो देखिए नया टेक्नोलॉजी जैसे निकल रहा है, लेकिन जो पुराना टेक्नोलॉजी है, पहले हम लोग स्कूल पर रिकॉर्डिंग करते थे, आज देख लीजिए वो जो रिकॉर्डिंग था उसका मतलब क्वालिटी और आज की क्वालिटी में आकाश पाताल का अंतर है। तो वो लोग सब बॉलीवुड वाले सब करते हैं, कौन क्वालिटी अच्छा आया।
सर आप सर आप गए थे गाना गाने तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ था रिकॉर्डिंग के समय वहाँ पे?
जब Bhojpuri से आप हिंदी में गए थे पहली बार तो।
हाँ, Bhojpuri के बाद बॉलीवुड में जाना।
डर तो था ही, डर तो था कि बहुत डर था, अपने को लग रहा था कि हम बहुत ऊंचे जगह पाए हैं और कहीं मिस न कर जाएं, मतलब कहीं फ्लॉप न कर जाएं। और तो स्वामी जी का नाम लेकर के और शुरू किए तो लगा टाइम लगा तो लगा, लेकिन जो म्यूजिक डायरेक्टर थे अनुराग साकिया जी और डॉक्टर सागर जी साथ में बैठे थे, तो डॉक्टर सागर जी जहाँ भी होता था बताते थे कि ओम प्रकाश जी ये इस तरह से यहाँ शब्द है पर यहाँ जोड़ दो। और अनुराग साकिया जी बोले कि एकदम घबराइए मत, घबराना नहीं है, आराम से हम लोग करेंगे। और कट टू कट, कट कई कर कट करके अपना लेते थे, कट कर कर कट करके कट करके कट करके लेते थे।
चलिए थोड़ा सा हम आपसे ये जानना चाहेंगे सर कि जब आप पहली बार, जैसे कि आप कह रहे हैं गरीबी पृष्ठभूमि से आप उठे हुए हैं, तो पहली बार जब आपको जो पैसा मिला था, जैसे कि आपने जैसा आप बता रहे हैं कि स्टेज शो भी हम कर रहे थे, तो पहली बार जो आपको इनकम मिला था वो कितना मिला था? जैसे कि आपको खुशी हुई हो कि नहीं? मैं जी।
आज भी याद है हमको, खूब अच्छी तरह याद है। मैंने पहला प्रोग्राम स्टेज शो करने गया था और पचास रुपया।
अब कौन सा सन था वो?
अब इतना तो याद नहीं है, आज से करीब करीब पैंतीस वर्ष पहले। पचास रुपया में मैंने खूब याद है हमको, भरौआ गांव में गया था, एक बारात थी, उस बारात में गया था, बिहारे का प्रोग्राम था, बिहार में भरौआ गांव है एक तो भगतगंज के बगल में, उसी गांव में गया था, गर्मी का दिन था और पचास रुपया में मैं गया था। देखिए, हम बचपन से ही ऐसा कुछ कुदरती then होता है, कुछ मतलब भगवान के ऊपर से ही ऐसा होता है। हम जब बच्चा थे तो गांव में रहते थे, तो गांव में रहते थे तो नाच उच गांव में आती थी, तो वहाँ गांव के लोग जाते थे तो नाच तो देखते ही थे, तो वहाँ कहते थे अरे ओम प्रकाश आइल बा तनी खड़ा खड़ा ओकरो के एगो गीत गाओ। अब वो नाच में ही हमको टांग करके लोग स्टेज पर कर देते थे, अरे एगो गाना गाओ, एगो गाना गाओ। अब उसी समय हम गाने लगते थे और उसी समय से लोग पसंद करते थे। और जब बिरहा जगत में आए तो जब मैंने देखिए, जब मालिक की देन होती है और देता है तो नहीं कहा जाता है कि छप्पर फाड़ कर देता है। और ऊपर वाले से, स्वामी जी से हमको कोई शिकवा शिकायत नहीं है। हमने जो कुछ भी मांगा, सच्चाई आप लोगों से दिल की बात मैं बता रहा हूँ आप लोगों के चैनल के माध्यम से, कि हमने मालिक से जो कुछ भी मांगा, दिल से जो कुछ भी मांगा, वो मालिक ने दोनों हाथ खोल कर दिया कि लो बेटा। हमने परिश्रम किया। जब मेरा स्ट्रगल का समय था, जब हम भी चाहते थे कि हमारा भी गाना कैसेट हो, मेरा भी रिकॉर्डिंग कैसेट हो। तो स्ट्रगल का पीरियड था। उस समय एक गाना निकला था तारा बानो फैजाबादी का, हाथ में मेहंदी मांग सिनुरवा बर्बाद कजरवा हो गईले, बारे बलउम्बी न निधियो न आवे करवटमा सुबेरवा हो गईले। तारा बानो फैजाबादी का बहुत गाना हिट किया था, तो बहुत मतलब वायरल हुआ था और कैसेट का ज़माना था, मैक्स कंपनी से निकला था।
हाँ हाँ, वायरल चला।
तो हम स्ट्रगल करने लगे कि मेरा भी कैसेट हो जाता है, तो हम दिल्ली चले गए बिना
थोड़ा सा सर ये गीत हो जाए तो उसके आगे का क्रम बताइए जो भी आप बता रहे थे।
कौन, कौन वो ताराबानो फैजाबादी जो गाई थी, वो गाई थी कि हाथ में मेहंदी मांग से नूर बर्बाद कजरवा हो गईले, हाथ में मेहंदी मांग से नूर बर्बाद कजरवा हो गईले, बारे बलम बिना निधियो न आवे, बारे बलम बिना निधियो न आवे, करवट मासु बेरवा हो गईले।
हाँ हाँ हाँ,
बहुत गाना हिट किया था।
बहुत तेज, बहुत तेज चला था सर ये।
हाँ, और छोटी कंपनी से निकला था, मैक्स कंपनी से, लेकिन उसका फिगर लोग नहीं दिए।
हाँ हम्म,
और वो गाने वाली कौन थी जो रोड पर हारमोनिया ढोलक लेकर गाती हैं, वो कहीं से उठा लिया, देख लिया। मैक्स कंपनी का मालिक अशोक मेहता था उस समय, तो वो देख लिया, उठा लिया, लेकर स्टूडियो में चला गया, जहाँ पाँच रुपया दस रुपया मिलता है उन लोगों को, वो दे दिया सौ दो सौ चार सौ, बोला कि गाओ, और अपने स्टूडियो में ले जाकर रिकॉर्ड कर लिया और फोटो नहीं दिया उसका। अब कोई समझ ही नहीं पाता था कि ताराबानो फैजाबादी है कौन। ये देखिए लीला। और उस समय मेरा स्ट्रगल का पीरियड था। हम चले गए दिल्ली। दिल्ली गए तो स्ट्रगल का पीरियड तो आप लोग भी हैं, जानते ही हैं कि कितना कठिनाई का होता है। पास में पैसा नहीं था, खाने के लिए भाड़ा, गाड़ी भाड़ा किसी तरह से जनरल बोगी में अपने सीट के नीचे सुतते बैठते अपन गए। दो दिन तक हम दिल्ली प्लेटफार्म पर पेपर बिछाकर और लुंगी बिछाकर सोए। रोड पर जो खाना मिलता था चावल दाल वही खाए, और सुबह में अपना हाथ गोड़ धो करके लाल किला के सामने लाजपत मार्केट है, लाजपत मार्केट में जाते थे और कंपनी वालों की दुकान थी वहाँ, वो जाते थे, कहते थे कि भाई हम भी कलाकार हैं और Baxur के रहने वाले हैं, से हमारा भी एक कैसेट कर लीजिए। नहीं लोग सुनते थे। जब मेरी ख्याति बढ़ने लगी तो हर कंपनी का डीलर होते थे हर शहर में, तो डीलर लोग कहने लगे कि ओम प्रकाश का आप रिकॉर्डिंग करें, ओम प्रकाश का रिकॉर्डिंग करें।
हाँ।
तब उन लोगों ने बुलाया हमको और सबसे पहले मैक्स कंपनी में किया, उसके बाद यूकी कंपनी में मेरा गाना हिट किया, होली हिट किया सबसे पहले, फागुन में बुढ़वा देवर लागे, बहुत सुपर डुपर।
हम्म। हम्म।
उस उस समय होली कोई करता नहीं था, मैंने अचानक होली कर दिया और इतना हिट किया कि उस समय एक कोई फिल्म निकली थी बहुत सुपर डुपर, उसका गाना भी था, वो फ्लॉप कर गया और मेरा ही कैसेट बजता था, फागुन में बुढ़वा देवर लागे।
जी।
उसके बाद टी सीरीज के पास ये खबर गया, टी सीरीज के डीलर जो थे वो लोग कहने लगे, टी, तो टी सीरीज ने ऑफर किया हमको और भरत शर्मा को।
हम्म।
मनोज चौबे Baxur का डीलर था,
पच्चीस मिनट बाद बंद।
हम्म।
Baxur का डीलर था मनोज चौबे, लेटर लेकर आया, पाँच हजार रुपया पर कैसेट, उसी में आपको खाना पीना गाड़ी भाड़ा दिल्ली में रहना पर कैसेट, तीन कैसेट का ऑफर आया।
हम्म।
तीन कैसेट मैंने जाकर किया और तीन कैसेट मेरे सुबह में एक ही होटल में हम दोनों आदमी ठहरे थे, हम और भरत भाई, भरत शर्मा, तो वो भी मेरे बगल के ही हैं, थोड़े ही दूर पर उनका घर है।
जी।
तो उनका भी तीनों कैसेट हिट कर गया और मेरा भी तीनों कैसेट हिट कर गया। तो उस समय भी हमने दो Biraha के साथ साथ एक लोकगीत गाया था, उड़े लाचरवा, अब याद नहीं है उस समय, उस समय भी वो तीनों कैसेट हिट कर गया।
हम्म।
और Biraha तो सुपर डुपर हो गया, छः गोली छः दुश्मन, फिर नेत्रदान,
एक आपका जोगी कोई हाँ, वो बहुत ज़्यादा।
जोगी का गाना, तो वो तो बाद में हिट किया, वो तो टी सीरीज का <clears throat> मतलब बाद में, बहुत बाद में हिट किया। रामदेव जी थे, बुल्लू जी थे, तो इन लोगों के रहते ए, मतलब मेरा स्किल, मेरा पैसा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया।
हम्म।
इन लोगों के सीधे दोबरी हो गया मेरा पैसा, टी सीरीज ने कर दिया।
सैलरी आपकी बढ़ती चली गई।
हाँ, और जब से आप लोगों के आशीर्वाद से पब्लिक का प्यार इतना मिला कि जब से मैं आगे बढ़ना शुरू किया, फिर पीछे मुड़कर मैं नहीं देखा और चलते गए चलते गए, आज इस मुकाम पर हैं कि शायद आप लोग हमारे इस गरीब खाने में आए हैं।
नहीं।